हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे चेस्ट पीए व्यू की इंपॉर्टेंस के बारे में, मेडिकल डायग्नोस्टिक और ट्रीटमेंट में इसकी क्या इंपॉर्टेंस है। पिछले वीडियो में हमने बात की थी कि चेस्ट एक्सरे का क्या रोल है और इसकी एनाटॉमी के बारे में भी हमने देखा था। तो पिछले वीडियो की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आप वहां से देख सकते हैं। चलिए अभी हम बात करते हैं चेस्ट पीए व्यू के बारे में। चेस्ट पीए यानी कि हम कह सकते हैं कि जो भी रेडिएशन का जो पेनिट्रेशन होगा वो पोस्टीरियर टू एंटीरियर की तरफ होगा। ओके, पोस्टीरियर टू एंटीरियर की तरफ होगा और इससे जो हमें रेडियोलॉजिकल जो इमेज प्राप्त होगी हम उसको कौन सा कहेंगे, चेस्ट एक्सरे, जो कि किस पोजीशन में है, पीए व्यू। ओके, जब भी हम बात करते हैं कि मेडिकल के ट्रीटमेंट और डायग्नोस्टिक के अंदर चेस्ट पीए का इंपॉर्टेंस क्या है, जैसे कि हमने इसकी एनाटॉमी पिछले वीडियो में देख ली थी, तो इसमें हमने किस किस के देखी थी कि जो भी ये जो एक्सरे लिया जाता है, जो भी चेस्ट पीए व्यू है वो किस किस की पैथोलॉजी के बारे में, मोस्टली लंग्स की पैथोलॉजी हो गई, हार्ट की पैथोलॉजी हो गई, बॉनी स्ट्रक्चर्स और जो भी सॉफ्ट टिश्यू है, और भी बहुत सारी हो सकती है जैसे डायफ्राम से रिलेटेड हो सकती है। ओके, तो लंग्स से रिलेटेड हम कौन कौन सी पैथोलॉजी कह सकते हैं कि जैसे ट्यूबरकुलोसिस का केस हो सकता है, प्लूरल इफ्यूजन हो गया, प्लूरल इफ्यूजन के कंडीशन में चेस्ट पीए व्यू किया जाता है, लंग के कैंसर के लिए ये प्रेफरेंस दी जाती है। ओके, फिर हो गया अपने लंग्स में किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन है तो उस इन्फेक्शन के लिए कौन सा जो है चेस्ट पीए व्यू को प्रेफर किया जाता है, चेस्ट के इन्फेक्शन में हो गया। और एक कंडीशन आती है न्यूमोथोरेक्स के बारे में, न्यूमोथोरेक्स, इन सारी कंडीशन में यानी कि लंग से रिलेटेड जो भी पैथोलॉजी है जैसे कि टीबी हो गई, pleural effusion, lung cancer, lung infection या न्यूमोथोरेक्स, तो इन सब कंडीशन को देखने के लिए कौन सा व्यू लिया जाता है, चेस्ट पीए व्यू। ओके, फिर हम देखते हैं कि हार्ट से रिलेटेड, तो हमारा ये इसमें जो हार्ट की शैडो बिल्कुल अच्छे से दिख रही है, तो इस हार्ट से रिलेटेड कौन कौन सी पैथोलॉजी हो सकती है, जैसे कार्डियोमेगाली, यानी कि जो भी इनलार्जमेंट होना, हार्ट का बड़ा हो जाना। ओके, तो इनलार्जमेंट हो जाता है हार्ट के अंदर, या फिर एक और कंडीशन हो सकती है कि जो हार्ट के चारों तरफ कई बार फ्लूइड इकट्ठा होने लगता है, और हार्ट की किसी भी प्रकार की कंडीशन को हम पता करने के लिए ये चेस्ट पीए व्यू लिया जाता है। ओके, फिर हम बात करते हैं डायफ्राम से रिलेटेड, तो डायफ्राम की कंडीशन को चेक करने के लिए कि कई बार डायफ्राम के अंदर हम्प बनता है, यानी कि डायफ्राम की कंडीशन इसके अंदर चेक की जाती है, तब भी कौन सा एक्सरे लिया जाता है, चेस्ट पीए व्यू किया जाता है। और जैसे कि हम सॉफ्ट टिश्यू के अंदर हम कौन सा कह सकते हैं कि जैसे कोई भी मस्कुलर हो गया पेन, और हम जो एक बॉनी स्ट्रक्चर की पैथोलॉजी कहते हैं, जैसे बॉनी स्ट्रक्चर में क्या क्या हो सकता है कि फ्रैक्चर का जो केस होता है, फ्रैक्चर, या फिर फ्रैक्चर किन किन में हो सकता है, रिब्स में, क्लेविकल में और शोल्डर के, तो वो हमें इसमें चेस्ट पीए व्यू में हमें देखने को मिल जाता है। तो ये सारी जो है, इसलिए हमारा चेस्ट का एक्सरे, चेस्ट पीए व्यू का जो एक्सरे है वो इसका इंपॉर्टेंस रोल है मेडिकल डायग्नोस्टिक में कह सकते हैं, यानी कि किस किस तरह के इंपॉर्टेंट रोल ये निभाएगा कि किसी भी प्रकार की लंग्स की पैथोलॉजी के लिए, हार्ट की पैथोलॉजी के लिए, सॉफ्ट टिश्यू की पैथोलॉजी के लिए, डायफ्राम की पैथोलॉजी के लिए और बॉनी स्ट्रक्चर की पैथोलॉजी इसमें ये इंपॉर्टेंट रोल इसका है। ओके, अभी हम देखें, जब भी एक बात आपने नोटिस की होगी कि जब भी हम चेस्ट पीए व्यू लेते हैं तब हम पेशेंट को एक गहरी श्वास लेकर श्वास रोकने के लिए कहते हैं। ऐसा किस लिए किया जाता है कि जब भी पेशेंट गहरी श्वास लेकर श्वास जब रोकता है तो जो लंग्स का जो एरिया है वो एकदम हमें अच्छे से क्लियरली हमें डेमोन्स्ट्रेट हो सकता है, यानी कि लंग्स का जो फुल एरिया हम उसमें डेमोन्स्ट्रेट कर सकते हैं, तो इसलिए उसकी इंस्पिरेशन जरूरी है। और हम एक, एक इमेज के बेटर इवेल्यूशन के लिए हम कुछ कैरेक्टरिस्टिक या कुछ पैरामीटर्स कह सकते हैं कि जो कि chest view, chest PA view में हमें देखने को मिलेंगे। तो कौन-कौन से ऐसे कैरेक्टरिस्टिक हैं और कौन-कौन से ऐसे पैरामीटर्स हैं जो हमें चेस्ट पीए व्यू में हमें देखने को मिलेंगे। तो फर्स्ट ही फर्स्ट हम देख सकते हैं कि जो भी क्लेविकल्स जो हैं, क्लेविकल के ये दोनों एंड आप देख सकते हो, ये वर्टिब्रे कॉलम से बराबर दूरी पर है। ओके, तो एक तो ये इसके अंदर हम कैरेक्टरिस्टिक कह सकते हैं। फिर हम कह सकते हैं कि जो हमारा ये ट्रैकिया है, ये ट्रैकिया बिल्कुल ही मिडल ही होना चाहिए। ओके, तो ट्रैकिया मिडल ही है तो हम उसको क्या कह दिया कि ये चेस्ट पीए व्यू के कुछ इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक है। ओके, फिर जो स्केपुला की जो शेडो है, ओके, जो आप ये स्केपुला की शेडो देख पा रहे हो, ये स्केपुला की शेडो जो है लंग्स एरिया से बाहर की तरफ होते हैं, यानी कि lateral away from lungs. Okay, या फिर हम कह सकते हैं कि outside of the lung field, lung field से आउटसाइड होगी स्केपुला शेडो किसके अंदर, चेस्ट पीए व्यू में। फिर हम बात करते हैं कि जो भी लंग्स का जो एपेक्स वाला पार्ट है, यानी कि ऊपरी वाला पार्ट, ये क्लेविकल से लगभग पांच सेंटीमीटर की डिस्टेंस पे होगा। तो यानी कि लंग्स का जो एपेक्स है वो क्लेविकल के पांच सेंटीमीटर एबो होगा, यानी ऊपर होगा। ओके, फिर हम कह सकते हैं कि जो कॉस्टोफेरिक एंगल जो होंगे वो चेस्ट पीए के अंदर अच्छे से क्लियरली शो होंगे। ये कॉस्टोफेरिक एंगल है, हमने पिछले एनाटॉमी में भी देखा था। ओके, तो ये चीजें कुछ कुछ पैरामीटर्स हमने कौन कौन से पैरामीटर्स, पांच पैरामीटर्स के बारे में बात की है। मोस्टली फर्स्ट हमने बात की थी कि जो क्लेविकल की जो पोजीशन है, क्लेविकल की पोजीशन कहाँ होगी, वर्टिब्रल कॉलम से बराबर माध्यम बराबर इक्वल डिस्टेंस पे होगी। फिर हमने बात की ट्रैकिया के बारे में, ट्रैकिया मिड लाइन में है। ओके, फिर हमने बात की स्केपुला की, कि स्केपुला जो क्या है lateral away from the lungs है, यानी लंग्स फील्ड से बाहर की तरफ है हम कह सकते हैं। फिर हमने बात की कि जो लंग्स का जो एपिक्स वाला पार्ट है वो लगभग पांच सेंटीमीटर एबो होगा क्लेविकल बोन से। फिर फिफ्थ वाली हमने क्या बात की, जो भी इसके अंदर कॉस्टोफेरिक जो एंगल है वो इसके अंदर अच्छे से इसमें इंक्लूडेड होंगे। तो ये सारे जो हैं वो चेस्ट इंपॉर्टेंट चेस्ट के पीए व्यू में हमें देखने को मिलते हैं। तो इन सबका एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है और मोस्टली जो ये कैरेक्टरिस्टिक हैं जो चेस्ट पीए व्यू में हमें देखने को मिलते हैं। इन सभी बातों से हमने चेस्ट पीए व्यू की इंपॉर्टेंस को जाना है। ओके, इसी तरह चेस्ट एपी का भी एक इंपॉर्टेंट रोल है हमारे मेडिकल डिपार्टमेंट ट्रीटमेंट और डायग्नोस्टिक में। तो नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे चेस्ट एपी के बारे में। आज के लिए बस इतना ही, बने रहिए rad tech bharat के साथ। Bye bye.